नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप पता लगा सकती हैं कि अब एक दो घंटे में या फिर एक दो दिन में ही आपकी डिलीवरी होने वाली है। आपको बिल्कुल तैयार हो जाना है और आपको अब डिलीवरी के लिए कुछ भी वेट करने की आवश्यकता नहीं है। बहुत सारी महिलाओं को चीज़ों की जानकारी नहीं होती है एग्जैक्ट, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन भी डिलीवरी के समय हो जाती है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप पहले से तैयारी ही नहीं कर पाती हैं और आपकी डिलीवरी का समय आ जाता है। तो ऐसी कोई भी परेशानी आपके साथ ना हो, इस वजह से ये वीडियो देखना पूरा बेहद इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, डॉक्टर अक्सर आपको ड्यू डेट देते हैं और जो ड्यू डेट देते हैं डॉक्टर वो हमेशा आगे की ही देते हैं, पंद्रह दिन आगे की ड्यू डेट रहती है वो। और अक्सर देखा जाता है कि ड्यू डेट के पहले ही आपकी डिलीवरी हो जाती है, लेकिन कुछ महिलाओं की ड्यू डेट तक डिलीवरी नहीं होती है और वो और भी ज़्यादा इंतज़ार करती रहती हैं कि अब हमें डिलीवरी के SYMPTOMS आएंगे। तो मैं आपको ये बता दूं फ्रेंड्स कि अगर आपका 40 या 41 हफ्ता हो चुका है कंप्लीट और होने वाला है और अभी भी आपको कुछ भी डिलीवरी का लक्षण नहीं महसूस हो रहा है, डिलीवरी आपकी हो नहीं रही है, तो आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए, क्योंकि उसके बाद बच्चे के साथ काफ़ी ज़्यादा रिस्क हो जाता है। बच्चा गंदा पानी पी सकता है, पोटी कर सकता है, पेट में उसको ऑक्सीजन की कमी हो सकती है, क्योंकि बच्चे का बर्थ लेने का भी एक समय होता है और सही समय पे ही जन्म लेने से बच्चा स्वस्थ होता है। इसीलिए आपको कभी भी समय के बाद इंतज़ार नहीं करना चाहिए, आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाकर मिलना चाहिए। और हो सकता है कि अगर आपको इंड्यूस करने के बाद डिलीवरी के पेन आने लग जाए, अगर आपका सर्विक्स ओपन हो जाए, नहीं तो आपका सिजेरियन करना पड़ता है और बच्चे को बाहर सुरक्षित रूप से निकालना पड़ता है। अब ये तो वो बात हो गई कि बहुत सारी महिलाएं जो क्वेश्चन करती हैं कि हमें अभी तक labour pain नहीं आया, हमें क्या करना चाहिए, हमारा डेट भी मिस हो गया है, ड्यू डेट चला गया है, तो हमें क्या करना चाहिए, तो इमीडिएट आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। अब हम जानते हैं कुछ महत्वपूर्ण लक्षण के विषय में कि आपको अगर नौवें महीने में लगते हुए नौवें महीने या फिर नौवें महीने में कभी भी ये SYMPTOMS फील होने लगे तो आपको तुरंत समझ जाना चाहिए कि अब डिलीवरी होने वाली है। और सबसे ज़रूरी बात, जब आपका आठवां महीना लग जाता है तभी आपको बैग पैक कर लेना चाहिए। जो भी ज़रूरी चीज़ें होती हैं बच्चे से जुड़ी हुई, आपसे जुड़ी हुई, वो सारे सामान आपको बैग में तैयार करके रखना चाहिए, क्योंकि कभी भी डिलीवरी के लिए जो SYMPTOMS अपीयर होते हैं एग्जैक्ट, वो आपको बता करके नहीं होते हैं, तुरंत से हो जाते हैं और तुरंत आपको सडन हॉस्पिटल भागना पड़ सकता है। इसलिए अपना बैग पैक करीब एक महीने पहले डिलीवरी डेट के आपको कर लेना चाहिए। इसकी पूरी तैयारी आपको करके रखनी चाहिए पहले से ही। अब उसके बाद जब आपका नौवां महीना चालू हो जाएगा तो फर्स्ट SYMPTOMS क्या होता है। पहला जो सिम्टम होता है फ्रेंड्स, काफ़ी सारी महिलाओं को जो 15 दिन 20 दिन पहले से होता है, वो होता है म्यूकस प्लग टूटने का। दोस्तों, आप यहाँ पे म्यूकस प्लग की पिक्चर देख सकते हैं। म्यूकस प्लग एक तरीके का ट्रांसपेरेंसी या फिर पिंक कलर का या फिर रेड कलर का आपको डिस्चार्ज महसूस करा सकता है और ये डिस्चार्ज बहुत थिक भी जाता है, रुक रुक कर आता है और ये कंटिन्यू आपको 15 दिन या बीस दिन तक भी कई महिलाओं को होता रहता है। और इसके पीछे रीज़न क्या होता है, जब आपका बच्चा पेल्विक गर्डल में आ जाता है, यानी कि जब आपका बच्चा नीचे की तरफ आ जाता है, उसका हेड डाउन हो जाता है, तो बच्चेदानी के मुंह पे एक लेयर होती है जिसको हम म्यूकस प्लग कहते हैं। तो ये म्यूकस प्लग प्रोटेक्ट करता है बेबी को किसी भी बाहरी इन्फेक्शन से, बैक्टीरिया न जाए आपके यूट्रस के अंदर, बच्चे को नुकसान ना पहुंचाए, इसलिए ये कवर करके रखता है आपके यूट्रस को। लेकिन जब बच्चा नॉर्मल पोजीशन में आता है, हेड डाउन पोजीशन में, और अब आपकी डिलीवरी होने वाली है, क्योंकि बच्चेदानी से अब आपका बच्चा जो है हेड आगे की ओर लेके जाएगा, बाहर की ओर लाएगा, तो ये म्यूकस प्लग टूट जाता है। और कई बार ये कुछ दिन पहले से ही होने लग जाता है और ये भारी या कम मात्रा में भी हो सकता है, डिपेंड करता है महिला के शरीर के ऊपर। दूसरी बात कि आपको हमेशा नीचे की तरफ कुछ फंसा हुआ महसूस होगा, जहाँ से आप यूरिन पास करती हैं वहाँ पे कुछ फंसा फंसा सा फील होगा। आप चलेंगी, कैस बैठेंगी तो आपको अनईजी सा फील होगा, लगेगा कुछ फंसा हुआ है, कुछ गिरने वाला है। ऐसा भी बहुत सारी महिलाओं को महसूस होता है। वो इसलिए होता है क्योंकि बच्चे का हेड जो है वो नीचे की तरफ आ जाता है और बहुत पेल्विक मसल्स पे प्रेशर बनने लगते हैं, जिस वजह से आपको ऐसा महसूस होने लगता है। और ये भी कुछ दिन पहले से ही महसूस होने लगता है, सडन से महसूस नहीं होता है। इसके बाद फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाओं को बहुत फ्रीक्वेंटली यूरिन लगने लगती है, हर तीन मिनट पे, हर पाँच मिनट पे, पंद्रह मिनट पे आपको फ्रीक्वेंसी के साथ यूरिनेशन की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। बहुत यूरिन पास करने की इच्छा होने लगती है और ये कम कम समय में होने लगता है। भले ही यूरिन बहुत छोटे से कम क्वांटिटी में ही जाएगा, लेकिन आपको यूरिन बार बार पास करने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो ये कंडीशन भी आपके नॉर्मल डिलीवरी SYMPTOMS के ही होते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो अगला SYMPTOMS है वो है आपका वाटर बैग लीक होने का या फिर पानी की थैली फट जाने। पानी की थैली फटती है या फिर लीकेज होता है, तो लीकेज और पानी की थैली फटना दोनों दो बातें होती हैं। लीकेज में आपको लगेगा कि थोड़ा-थोड़ा डिस्चार्ज हो रहा है आपके प्राइवेट अंगों से, लेकिन फ्रेंड्स जब पानी की थैली फटती है तो फ्रीक्वेंसी फटती है और उसके अलावा आपको हेवी पानी जो है फ्लो के साथ आता है, जिससे कि कपड़े खराब हो जाते हैं और इसी के साथ साथ ब्लड के कुछ स्पॉट्स भी दिखाई दे सकते हैं। तो ऐसे कंडीशन में तुरंत without waste any time doctor से मिलना चाहिए और उसके कुछ देर बाद ही आपकी डिलीवरी हो सकती है, आपको labour pain भी स्टार्ट हो सकता है। और इसके बाद का जो महत्वपूर्ण SYMPTOMS होता है वो होता है labour pain का। labour pain आना एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण SYMPTOMS होता है। labour pain कैसा आता है? जब आपकी डिलीवरी का टाइम आ जाता है। labour pain हमेशा या तो नाभि के नीचे बहुत तेज होगा या फिर कमर के पास बहुत तेज होगा और पेट के तरफ आ जाएगा। और ये labour pain रुक रुक कर आएगा, यानी हो सकता है कि अभी मान लीजिए labour pain आया और इसी के 20 मिनट बाद फिर से labour pain आया और रुक गया, क्योंकि हमेशा labour pain रुक रुक कर आता है ताकि महिला का जब सर्विक्स ओपन हो तो वो अच्छी तरीके से ताकत लगाकर पुश कर पाए उस labour pain के साथ, कॉन्ट्रेक्शन पेन जिसको हम कहते हैं। तो ये labour pain जो है उसकी फ्रीक्वेंसी कम होने लगती है। जब स्टार्ट होगा तब 20-20 मिनट पे, 25-25 मिनट पे आएगा, लेकिन जैसे आप डिलीवरी के पास जाते जाएंगे वैसे ये 10 मिनट पे, 5 मिनट पे।
ऐसे आने लगता है और काफ़ी तेज होता है, फिर रुक जाता है, फिर तेज होता है, फिर रुक जाता है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है कि अब आपकी डिलीवरी कभी भी हो सकती है, आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना है, तुरंत आपको हॉस्पिटल की तरफ भागना है और बैग पैक इसीलिए आपको करके रखना है ताकि उस समय कोई भी बात की चिंता ना हो, कोई भी बात की देरी ना हो जाए। तो ये डिलीवरी के जो महत्वपूर्ण लक्षण हैं जो कि एकदम सही होते हैं वो वाले मैंने आपको बताए हैं। और जब आपकी डिलीवरी का पेन चालू हो जाता है तो बहुत सारी महिलाओं को बाथरूम जाने की बहुत आवश्यकता होती है, क्योंकि इस समय आपका पेट खराब हो जाता है, या तो आपको बार-बार पोटी आ सकती है या सुसु आ सकती है। और जब आप हॉस्पिटल भी जाते हैं तब आपको एडिमा दिया जाता है, बार-बार आपको पोटी आ सकता है, आपका पेट पूरा खाली कराने के लिए प्रोसीजर किया जाता है। तो उस समय आपको फ्रिक्वेंटली बाथरूम जाना चाहिए, पोटी करना है तो पोटी करना चाहिए और बाथरूम करना है, सुसु करना है तो उस समय पोटी में नहीं बैठना है, नीचे ही फर्श पे बैठ करके बाथरूम के आपको यूरिन करना चाहिए, क्योंकि उस समय हो सकता है कि आपकी डिलीवरी भी हो जाए बाथरूम में। तो इस चीज़ का ध्यान आपको ज़रूर रखना चाहिए। ये छोटी-छोटी बातें अक्सर कोई भी नहीं बताता है और इन सब चीज़ों के अभाव की वजह से जानकारी की बहुत सारी महिलाओं को बहुत दिक्कतें आती हैं। उम्मीद करती हूँ इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ लाभ जरूर मिलेगा और आपकी डिलीवरी भी काफ़ी हेल्दी और स्वस्थ सुरक्षित रहेगी, आपका बच्चा भी बहुत हेल्दी होगा और बहुत अच्छे से इस दुनिया में आएगा। साथ ही साथ अगर आपको कोई भी मन में शंका या डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। इस वीडियो को अगर आपने थोड़ी सी भी पसंद की है तो लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। लाइक करने में कोई भी कंजूसी ना करें, शेयर करें और इसके अलावा चैनल को Subscribe जरूर कर लें। हम फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। अपना पूरा ध्यान रखिए। टेक केयर दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।